Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और इसमें हमारा क्वेश्चन है कि क्या आपके पर्सन आपको कॉल या टेक्स्ट करेंगे या नहीं। सो, ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, ये एक शॉर्ट रीडिंग है और बिल्कुल timeless है। So let's start. ये रिक्वेस्टेड टॉपिक था, वैसे इस टॉपिक पर मेरे और भी बहुत से वीडियोज़ हैं, आप लोग मेरी प्लेलिस्ट में जाइएगा, आपको मिल जाएंगे और भी आपके फेवरेट टॉपिक्स उसमें आपको मिल जाएंगे। सब timeless है मेरी वीडियोस, जब भी आपकी नज़र से गुजरेंगी आपका उस वक्त का मैसेज होगा। सो, ये फिर से किसी ने रिक्वेस्ट की थी, सो I thought कि quick energy update आज इसी पे मैं कर लेती हूँ। सो let's see कि आपके पर्सन आपसे कांटेक्ट करेंगे या नहीं। सबसे पहले हमारे पास five of pentacles, wheel of fortune, आप में से कुछ लोगों का लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन हो सकता है, three of cups, eight of wands, knight of sword, judgment, queen of wands and then nine of wands. So bottom of the deck पर ओवरऑल एनर्जी है टू ऑफ सोर्ड्स की। सो, एक तो मुझे ये चीज़ नज़र आ रही है कि यस, ये इंसान आपसे कांटेक्ट करेंगे, लेकिन कांटेक्ट करने के बाद फिर से आप कंफ्यूजन में चले जाएंगे। कांटेक्ट होने के बाद भी चीज़ें बहुत ज़्यादा नॉर्मल होती हुई नज़र नहीं आ रही हैं। I feel कि कोई एक पैटर्न, कोई एक साइकिल है जो बार बार रिपीट हो रहा है आप लोगों के दरमियान, एंड I feel कि वो कांटेक्ट होने के बाद भी होगा। वो जो एक स्ट्रगल, वो जो एक टेंशन, कोई एक प्रॉब्लम, कोई स्पेसिफिक एक इशू जो आप लोगों के दरमियान है, वो कांटेक्ट के बाद भी नज़र आ रहा है। सो एक, एक फ़ाइट, एक स्ट्रगल कॉन्स्टेंटली आप लोगों के इस कनेक्शन में नज़र आ रही है। सो ये कनेक्शन आपके लिए कोई आसान कनेक्शन नहीं होगा, इसमें चैलेंजेस हमेशा होंगे। एक नॉर्मल कनेक्शन से ज़्यादा चैलेंजेस हैं इस कनेक्शन में। I don't know why, but काफ़ी हाईलाइट हो रहा है। सो वो जो कांटेक्ट आपका होगा वो आपको बहुत ज़्यादा हैप्पीनेस में नहीं छोड़ेगा, बल्कि आपके मन में और ज़्यादा सवालात को जन्म देगा, और ज़्यादा क्यूरोसिटी आप कह लें या एक कन्फ्यूजन आपके मन में रह जाएगी बात करने के बाद भी अपने पार्टनर से। सो यस, ये इंसान आपसे कांटेक्ट करने वाले हैं बहुत जल्दी। वो इसलिए भी कि ये इंसान बहुत ज़्यादा आपसे कुछ कहना चाहते हैं और ऐसा फील हो रहा है कि जैसे वो ये सोच रहे हैं कि उन्हें वो कहने का मौका नहीं मिला, कोई बात है जो वो आपसे कहना चाहते हैं और वो ट्रिगर हो रहे हैं अंदर ही अंदर। और you know कि कभी कभार कोई बात हमारे जहन में बहुत स्ट्रांगली आ रही होती है कि हमने ये बात कहनी है, जब तक हम ये नहीं कहेंगे हमें सुकून नहीं आएगा, हमें जस्टिफाई करना है अपनी किसी बात को या कुछ कहना है हमने।
सो उस तरह से फील हो रहा है आपके पर्सन को, वो कुछ कहना चाहते हैं आपसे। सो ये इंसान कांटेक्ट आपसे करेंगे, बहुत जल्दी करेंगे। एट आवर्स में हो सकता है, आठ दिनों में हो सकता है, मैक्सिमम आठ दिनों में ये इंसान आपसे कांटेक्ट करेंगे, बिकॉज़ उन्हें एक एक बहुत शिद्दत से एक अर्ज फील हो रही है कि वो आपसे ये बात कहें। सो ये इंसान आपसे कुछ कहना चाहते हैं। सो ये कम्युनिकेशन बड़ी फास्ट कम्युनिकेशन नज़र आ रही है मुझे, और उसके बाद एकदम से फिर एक थोड़ा सा गैप आ जाएगा आप लोगों के। वही जो मैंने कहा कि आपको फिर से थोड़ी सी कंफ्यूजन में डाल देगी ये कम्युनिकेशन। सो आई फील कि ये इंसान आ, कुछ कहना चाहते हैं आपसे, और ये मुझे बहुत से लोगों के लिए ये कोई लव कनेक्शन नहीं है, कोई आपके दोस्त भी हो सकते हैं जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं। ये भी हो सकता है कि ये आपके क्रश हों, ये भी हो सकता है कि आप लोग इस वक्त फ्रेंडशिप सिचुएशन में हैं। आ, मुझे इस वक्त रिलेशनशिप नज़र नहीं आ रहा, ये बहुत एक स्पेसिफिक मैसेज है। कुछ लोगों के लिए नज़र आ रहा है कि ये रिलेशनशिप नहीं है, ये कोई प्लेटोनिक कनेक्शन है, it's not a love connection. But yes कुछ लोगों के लिए लव कनेक्शन भी हो सकता है, लेकिन इस वक्त बहुत ज़्यादा लविंग एनर्जी नहीं है। इस वक्त बहुत ज़्यादा लविंगली आप लोग कनेक्ट नहीं कर रहे, आपके पर्सन भी नहीं। सिर्फ वो उस वक्त आपसे कुछ कहना चाहते हैं और वो कहेंगे आपसे, बहुत जल्दी कम्युनिकेशन आपकी हो जाएगी। सो आई फील कि इस वक्त आपका कंसर्न सिर्फ कम्युनिकेशन नहीं होना चाहिए, क्लियर कम्युनिकेशन भी होना चाहिए ना। आई फील कि वो क्लियर कम्युनिकेशन अभी नहीं हो रही। um, वो जो एक बॉन्ड, एक एक स्ट्रॉन्ग कनेक्शन आप फील करना चाह रहे हैं अपने पर्सन के साथ, वो नहीं होता हुआ नज़र आ रहा। सो यस, ये इंसान आपको याद भी कर रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में, बट आई डोंट फील कि बहुत लविंग वे में। वो ये फील कर रहे हैं कि बस मेरे कुछ अनकहा रह गया और मुझे ये कहना ज़रूरी है। वैसे ये इंसान बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड हैं आपकी तरफ, क्योंकि आपकी पर्सनालिटी बहुत स्ट्रॉन्ग है, आपकी क्वीन ऑफ वॉन्ड्स हैं, चाहे आप मेल हो या फीमेल। सो ये इंसान बहुत जल्दी आपसे कांटेक्ट करने वाले हैं। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। I see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.